Hi everyone, welcome back in your own YouTube channel जिसका नाम है JKSSB, JKPSC, SSC online tutorial. So finally आज से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं new lecture series for social welfare supervisor exam 2020। So आज की इस वीडियो में हम लोग फर्स्ट यूनिट के फर्स्ट टॉपिक जाने के society, Community and association के ऊपर बात करने वाले हैं। और आज की इस वीडियो में क्या-क्या कंटेंट हम डिस्कस करेंगे, क्या-क्या वीडियो में हम पढ़ेंगे, वो मैं बता दूं आपको कि कंटेंट क्या रहने वाला है आज की इस वीडियो में। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम आ, इसमें बात करेंगे मीनिंग, डेफिनेशन और करैक्टरिस्टिक्स की। मतलब तीनों society, Community, association के आ, इन तीनों तीनों के तीनों कंसेप्ट की हम लोग मीनिंग, डेफिनेशन और करैक्टरिस्टिक्स बात करेंगे। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट हम इनके डिफरेंसेस को जानेंगे, मतलब society और Community में क्या डिफरेंस है, Community association में क्या डिफरेंस है। अब डिफरेंस हम क्यों करेंगे? बेसिकली डिफरेंस इसलिए करेंगे क्योंकि फर्स्टली यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपको, और दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये तीनों के तीनों कंसेप्ट, चाहे वो society हो, Community हो, association हो, ये तीनों के तीनों मतलब इतने ज़्यादा इंटररिलेटेड है। क्योंकि इन शॉर्ट अगर मैं बात करूँ society की, तो society किसे कहते हैं? Society is a group of people with some relationship या interaction, having a interaction among them, right. तो वहीं Community की बात करें तो सेम एज it is कि Community को भी हम लोग कहते हैं group of people where they have a we feeling, मतलब एक अपनापन उनमें होता है, just like Muslim community, Hindu community. वहीं association की बात करें तो association भी ग्रुप ऑफ पीपल को कहते हैं जो यूनाइट हो होते हैं किसी पर्टिकुलर गोल को कवर अप करने के लिए। तो इन शॉर्ट मैं कहूं कि सारी की सारी चीजें जो है ना बहुत मिक्सअप, इंटररिलेटेड है, सिमिलर है। सो वो सारी की सारी चीजें मैं आपकी क्लियर करूंगा डिफरेंस में, जब हम डिफरेंस की बात करेंगे तो। और ये सारी चीजें डिस्कस करने के बाद हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट MCQ'S की, जिसमें मैं आपको अराउंड थर्टी टू फोर्टी MCQ'S discuss करूंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इस टॉपिक से इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ओके, तो मतलब society, Community और association में से जो भी इंपॉर्टेंट MCQ'S रहेंगे वो भी हम इसी vidoe lecture में कवर अप करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप सभी कैंडिडेट social welfare supervisor का फुल मटेरियल चाहते हैं ऑन the spot, okay, और उसके लिए आपको ज्वाइन करना पड़ेगा हमारा सुपरवाइजर मेंबरशिप ग्रुप, जाने के हमारा ऑनलाइन कोर्स। इस कोर्स में आपको क्या-क्या फीचर्स मिलने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको लेक्चर्स, फुल 40 टॉपिक्स के लेक्चर्स, then उसके बाद नोट्स, उन सभी के MCQs and along with that online test. ये चारों के चारों फीचर्स आपको हमारे इस ऑनलाइन कोर्स में प्रोवाइड किए जाएंगे। और कोर्स की फीस जो है आपको पे करनी है जो वो है सिर्फ ट्रिपल नाइन रुपीज़। My dear, ये ट्रिपल नाइन रुपीज़ सिर्फ वन वीक तक वैलिड है, उसके बाद इंक्रीज कर देंगे, क्योंकि 40 टॉपिक्स को कवर करना with lectures, notes, MCQs Online Test बहुत हेक्टिक जॉब है, लेकिन एक्चुअल में क्या है कि अभी कोविड नाइन्टीन पीरियड वैसा चल रहा है, तो इसीलिए आप ऐसा समझ सकते हो ये एक ऑफर चल रहा है सिर्फ एक वीक के लिए। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी अगर एक हफ्ते के अंदर, ये जो हफ्ता चल रहा है, आज मंडे है, आज से जो बच्चे ज्वाइन करेंगे उनको सिर्फ और सिर्फ ट्रिपल नाइन रुपीज़ पे करने हैं। एंड आफ्टर दैट इसकी जो कॉस्ट है वो हम लोग वन ट्रिपल नाइन कर देंगे। ओके, सो ज्वाइनिंग के लिए आपने करना क्या है, ज्वाइनिंग के लिए ये जो आप नंबर देख रहे हो seven double zero six double three two seven two four, आपको इस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करना है। आपको सारी की सारी डिटेल जो है वो प्रोवाइड कर दी जाएगी सुपरवाइज़र के रिलेटेड, मतलब कोर्स के रिलेटेड आपको कहाँ पे करना है, कैसे पे करना है, वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो चलिए अब शुरू करते हैं हम आज का हमारा फर्स्ट लेक्चर। और फर्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं हमारे फर्स्ट यूनिट के फर्स्ट टॉपिक का फर्स्ट सब टॉपिक जिसका नाम है society. और society में हम बात करेंगे मीनिंग, डेफिनेशन एंड कैरेक्टरिस्टिक्स की। तो चलिए पहले सबसे पहले बात करने से पहले जो भी कहानी यहाँ पे लिखी हुई है उस कहानी को डिक्टेट करने से पहले मैं लिटरली इसका मीनिंग आपको क्लियर कट बता देना चाहता हूँ कि सोशियोलॉजिस्ट के अकॉर्डिंगली society किसको कहा जाता है। society कहा जाता है ग्रुप ऑफ पीपल को जो लोग कॉमन टेरिटरी आपस में शेयर करते हैं, इंटरेक्शंस होती है उनके अंदर, और जो कल्चर्स को मतलब जिनके अंदर कॉमन जो मतलब कॉमन कल्चर को परफॉर्म करते हैं। मतलब literally society is a group of people, लोगों का एक समूह जिनमें जो एक कॉमन जगह पे रहते हैं, उनके आपस में इंटरेक्शंस होती है, आ, एक कॉमन उनके अंदर कल्चर ऐसा होता है जो परफॉर्म करते हैं। I hope आपको समझ आ गया होगा। ओके, तो देखो सिंपल सी इसमें मैं एक और चीज़ ऐड ऑन करता हूँ। देखिए ग्रुप ऑफ पीपल, हम रैंडमली सपोज कहीं जाते हैं मेले वगैरह में, तो वहाँ पर भी ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं, राइट। तो हम उसको society नहीं कह सकते, you know why, because वहाँ लोग तो होते हैं but they don't have a common, they don't have a interaction simply, ठीक है, यहीं पे कहानी खत्म हो जाती है। सो, ये मेरा एक कॉमन सा डेफिनेशन है society के लिए। तो अब नेक्स्ट प्रोसीड करने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपका जो मैक्सिमम सिलेबस है सुपरवाइज़र का, वो सोशियोलॉजी और आ, इसका क्या कहते हैं इसको, पॉलिटी का वो मिक्सचर है, और इसके साथ साथ थोड़ा current portion like schemes and all that वो सारी इसमें एड ऑन है। ओके, और सोशियोलॉजी की मैं अगर थोड़ी सी बैकग्राउंड दूँ तो सोशियोलॉजी बेसिकली एक सब्जेक्ट है जिसमें उस सब्जेक्ट अगर हम डिफाइन करें, मैं सोशियोलॉजी को, सोशियोलॉजी सब्जेक्ट को अगर मैं डिफाइन करूं तो सोशियोलॉजी का मतलब होता है scientific study of society. Okay, so ये मतलब ज़रूरी है आप लोगों के लिए जाना। Maybe I know it's not important, but जब हम शुरुआत कर रहे हैं society वर्ड से तो आपको पता होना चाहिए कि society जो वर्ड है मतलब कहाँ से निकला है, किससे रिलेटेड है। तो सिंपली जो सोशियोलॉजी है that that is a scientific study of society. और साइंटिफिक स्टडी मीन्स मतलब जितने भी डेमोग्राफिक हो गया, डेमोग्राफिक सेंसस होते हैं, लाइक uh, मतलब वो जितने भी कंडक्ट किए जाते हैं जिसमें लोगों की गणना वगैरह ये वो होती है, वो सारी चीज़ें इसी सोशियोलॉजी सब्जेक्ट में होती है। I know कि ये इतना ज़्यादा उससे मतलब इंपॉर्टेंट नहीं है एक्सप्लेन करना, लेकिन फिर भी मैंने ऐड ऑन कर दिया। और सोशियोलॉजी का जो फादर है बेसिकली उनको अगस्त कॉम्टे जो है, he is the father of sociology. Okay, so my dear, अब कहानी शुरू करते हैं हम अपने जो भी लिखा हुआ है यहाँ पे। अब बात करते हैं यहाँ पर society के बारे में। ये शॉर्ट नोट है जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो यहाँ पे बोला है कि society वर्ड जो है वो लेटिन वर्ड सोशियल से लिया गया है, जिसका मतलब होता है कंपेनियन, association या फॉलोशिप। मतलब लिटरली अगर मैं बात करूँ तो मतलब सोशल का क्या मतलब हुआ, कंपेनियन, कंपेनियन मतलब साथी, साथी मतलब दोस्त, ठीक है। तो वही बात आ गई, ठीक है, मतलब जिनमें इंटरेक्शंस होती है उसको लेके। अब बात करते हैं, यहाँ इन्होंने थोड़ा सा फर्दर एक्सप्लेन किया है कि ग्रुप ऑफ पीपल को society क्यों कहते हैं। अब यहाँ लिखा है कि इंसान जो है वो हमेशा कंपनी में रहना चाहता है, ठीक है, और मतलब वो अकेला रह नहीं सकता। तो इसी चक्कर में मतलब जो जॉर्ज सिमुल थे उन्होंने रिमार्क किया कि सोशलेबिलिटी बेसिकली जो है मतलब एक दूसरे के साथ रहना, फॉलोशिप में रहना, ये जो ये बेसिकली क्या है, that is the essence of society. मतलब society की बेसिकली ये आत्मा है। देखो हम सब में एक, हम सभी जो हैं वो society, कंपनी, ग्रुप में बहुत जो मतलब जिनको हम जानते हैं हमें बहुत अच्छा लगता है उनके साथ बैठना, इंटरेक्शन करना, बातें करना। सो जस्ट लाइक उसी चीज़ को ही society कहते हैं। तो यहाँ पे वो जो होता है ना कि एक दूसरे के बैठ के बातें करना एंड ऑल that, उस चीज़ को कहते हैं सोशिएबिलिटी। और सोशिएबिलिटी बेसिकली यही एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसकी वजह से society जो है वो बनती है। मतलब जब आपके बीच में, ग्रुप ऑफ पीपल के बीच में जब इंटरेक्शन ही नहीं होंगी, they don't know about each other, then उसे हम society नहीं कहते। ओके, आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। देखिए मैं बहुत जोर देता हूँ, जोर इन द सेंस कि यार मुझे ऐसे ऐसे लगता है कि इनको समझ नहीं आ रही, इसलिए मैं चीज़ों को बार बार रिपीट करता हूँ। सॉरी फॉर that. अगर बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिनको ऑलरेडी पता होगा, ठीक है, तो वो थोड़ा सा बेयर कर ले। बाकी मेरी कोशिश रहती है उन सभी, क्योंकि मुझे पता है मैक्सिमम बच्चे ऐसे हैं जिनका बैकग्राउंड है ही नहीं, तो इसलिए मुझे थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रेस देना पड़ता है। अब society वर्ड क्या है, मैंने लिटरली आपको उसका मतलब बता दिया। तो ये कहानी जो लिखी हुई है वही बताई है कि आज के हमारे अगर डे टू डे हम डिस्कशन करें तो society वर्ड जो है वो बेसिकली किसी स्पेसिफिक ग्रुप को, ग्रुप के मेंबर्स को रेफर या डिफाइन करने के लिए भी हम लोग यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे एडवाइस society, हरिजन society, ठीक है, जस्ट लाइक that, and जैसे आर्य समाज वगैरह हो गए। सो ये सारी चीज़ों को, इन सभी सोसाइटीज़ को डिनोट करने के लिए भी हम लोग society वर्ड को यूज़ करते हैं। ओके, तो मतलब जस्ट लाइक नेक्स्ट इन्होंने कहा है कि समटाइम हम कुछ इंस्टीट्यूशंस को भी आ, मतलब ये वर्ड जो है वो रेफर करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे आर्य समाज, ब्रह्मो समाज है ना, तो इस तरह से। और उसके बाद मेन जो society जो वर्ड है बेसिकली वो कभी-कभी association like consumer society, cooperative society या कल्चर society, इन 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 टर्म्स को भी डिनोट करने के लिए हम society वर्ड को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली लिखा गया है कि society is also used in the sense of a group such as rural society या अर्बन society. मतलब कभी-कभी ग्रुप ऑफ पीपल जो लोग अर्बन एरियाज में रहते हैं, कभी-कभी कुछ लोग रूरल एरियाज में रहते हैं, तो उनको डिपिक्ट करने के लिए उनको you know उस सेंस में भी हम लोग society का यूज़ करते हैं कि ये रूरल society या अर्बन society है। ओके, सो लिटरली सिंपल सी अगर मैं बात करूं तो society वर्ड का I think आपको पता लग गया होगा। अब ये बेसिकली थोड़ा एक मैंने पिक आप लोगों के लिए रखी है ताकि आपको थोड़ा क्लियर हो जाए। अब यहाँ पे लिखा है कि बट इन सोशियोलॉजी society जो है वो ग्रुप ऑफ पीपल्स को आ, मतलब सिर्फ ग्रुप ऑफ पीपल को ही रेफर नहीं किया जाता जब तक उनमें कोई पर्टिकुलर टाइप ऑफ इंटरेक्शन ना हो, रिलेशनशिप ना हो उन सब के बीच में। ठीक है, मतलब जैसे मैंने ऑलरेडी ये चीज़ आपसे डिस्कस कर ली है, मतलब कि अगर किसी ग्रुप ऑफ पीपल में इंटरेक्शन नहीं है, वो कोई कोई रिलेशनशिप नहीं है, तो उससे उस ग्रुप ऑफ पीपल को हम society नहीं कहते। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी वही लिखी गई है कि सिर्फ मतलब society, सोशियोलॉजी में society उस चीज़, उस ग्रुप ऑफ पीपल को नहीं बोला जाता जिनके अंदर कोई भी रिलेशनशिप या कोई भी इंटरेक्शन ना हो। ओके सो गाइज, अब यहाँ पर बेसिकली एक चीज़ लिखी गई है कि जो society है वो बेसिकली एब्स्ट्रैक्ट है, वो कॉन्क्रीट नहीं है, मतलब वो एब्स्ट्रैक्ट इन नेचर है। लिट इसका मतलब, मतलब कि society जो है we can't touch it, okay, we can just feel it. हम लोग सिर्फ इसको मतलब we can just add on our self in the group और उसको हम पूरा कर सकते हैं, बट हम उसको ना ही टच कर सकते हैं ना ही छू सकते हैं, क्योंकि वो कंक्रीट नहीं है। ओके, उसका कोई स्ट्रक्चर नहीं है। ओके एंड नेक्स्ट लिखा गया है कि जो society है बेसिकली वो एक इंडिविजुअल के माइंड में रिसाइड करती है। मतलब एक, एक मतलब ऐसे जैसे सपोज करिए यार सिंपल सी, just like you can say it's it's a type of, it's a feeling of sociability, simply यहीं पे खत्म हो जाता है। ओके, तो ये बेसिकली था आपका मीनिंग आपका society का। ओके, सो मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा आज, डोंट वरी। ओके, और मज़ा आने वाला आपको। अब देखिए नेक्स्ट है कि society जो है वो कहते हैं कि एक फंडामेंटल, मोस्ट फंडामेंटल टर्म है सोशियोलॉजी में, और ये ऑब्वियसली ये हमारा कवरअप हो गया कि हमने Latin word companion all that वहाँ से लिया गया है। और ऑब्वियसली ये कंपेनियनशिप जैसे मैंने कहा कि ये किसके ऊपर बेस्ड है, सोशियोबिलिटी के ऊपर, इंटरेक्शंस के ऊपर, ओके, रिलेशनशिप के ऊपर, सोशल रिलेशनशिप के ऊपर। और वहीं नेक्स्ट चीज़ अगर हम डिस्कस करते हैं तो नेक्स्ट चीज़ है कि अब कुछ society के एलिमेंट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे लिखा है कि it is this element of sociability George Simmel ने डिफाइन किया गया है, this is the true essence of already. देखिए मैं एक चीज़ बताता हूँ, आप जब भी कोई बुक उठाओगे ना my dear, वही सेम चीज़ें रिपीट कर करके डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स में, लाइंस में आ, करके आप लोगों के सामने बताई जाएंगी। मतलब यहाँ पे जैसे मैंने लास्ट में आपको कहा कि जॉर्ज सिमुल ने क्या कहा है कि सोशिएबिलिटी वही एक ट्रू एसेंस है society का। Okay, you can say that's a basic fundamental basic essence, essence होती है आत्मा, सिंपल, ठीक है, just like you can use use that word. तो फाइनली नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं, नेक्स्ट कहा गया है कि it it is indicate that man हमेशा कंपनी में रहता है, अलग लोगों मतलब एक कंपनी में रहना चाहता है। उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है जो हमेशा पूछी जाती है और दैट is कि man is a social animal. तो ये किसने कहा है, ये डेफिनेशन किसने दी है? बेसिकली अरिस्टोटल ने कुछ सेंचुरीज अगो अरिस्टोटल ने ये जो डेफिनेशन है ये दी थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे बहुत सारी जगहों पे आपको देखने को मिलेंगी। क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा सकते हैं कि who said that man is social animal. तो अरिस्टोटल हैं जिन्होंने आ, ये डेफिनेशन जो है दी है। ओके, सो फाइनली लिटरली यहाँ पे बताया गया है कि इंसान को, मैन को ज़रूरत रहती है society की, जिंदा रहने के लिए, काम करने के लिए, लाइफ को एंजॉय करने के लिए and all that. Okay, so अब हमने इतनी कहानी पढ़ी, ठीक है, डेफिनेशन हमने देखी जो भी था। अब उस डेफिनेशन में हमने क्या देखा, मतलब क्या समझा हमने, मैं मेन मेन पॉइंट हाईलाइट करता हूँ। society हमने क्या समझा कि ग्रुप ऑफ पीपल होना चाहिए, उनके बीच इंटरेक्शन इंपॉर्टेंट है। ओके, इंटरेक्शन जिनके बीच में होती है कॉमन, तो कॉमन टेरिटरी को शेयर करते हैं, उनको हम लोग क्या कहते हैं, we can we can say that group of people is a society. Okay, उसके बाद हमने कहा है कि सोशिएबिलिटी जो है, ये जॉर्ज सिमल ने कहा है कि सोशिएबिलिटी जो है वो ट्रू एसेंस है society का। ओके, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि who said कि man is a social animal, that is Aristotle. Aristotle ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बन सकता है आपका कि जो सोशियोलॉजी, जो society वर्ड है वो कहाँ से लिया गया है, वो लेटिन वर्ड सोशियस से लिया गया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन बन सकता है कि सोशियस का मतलब मीनिंग क्या है इन टर्म ऑफ सोशियोलॉजी, उसका मतलब होता है कंपेनियनशिप, फॉलोशिप। ओके, तो मतलब ये चार पांच क्वेश्चन तो आपके सीधा सीधा आपके इसी डेफिनेशन से, society के डेफिनेशन से जो है वो निकलते हैं। अब बात करते हैं डेफिनेशंस की जो सोशल साइंटिस्ट ने दी है रिगार्डिंग society. ये क्वेश्चन जो है ना my dear, ये डेफिनेशंस में से हमेशा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। बिलीव में आपको डायरेक्ट ये डेफिनेशन दी गई होगी सारी की सारी और नीचे लिख दिया गया होगा who define this, who said this, जहाँ साथ में ऐसे क्वेश्चन मार्क वगैरह देके मतलब कर दिया होगा, नीचे चार पांच सोशल साइंटिस्ट के नाम दे दिए गए होंगे, वहाँ पर उनको आपको डिफाइन मतलब टिक करना है कि कौन से बंदे ने ये जो ऊपर वाली डेफिनेशन है वो दी हुई है। ओके, सो ये याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्रैम करना है आप लोगों ने सिंपली। ओके, तो इसमें कुछ वो ट्रिक व्रिक ये वो वो है नहीं, क्योंकि इतनी सारे डेफिनेशंस के लिए कोई ट्रिक्स नहीं होती। <clears throat> तो सॉरी, अब डिफाइन डेफिनेशंस के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम लेके चलते हैं मैकाइवर और पेज की डेफिनेशन को कि इन्होंने अपनी जो बुक है society में, society एंड इंट्रोडक्टरी एनालिसिस। अब ये क्वेश्चन आ सकता है, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है कि जो society एंड इंट्रोडक्टरी एनालिसिस जो है वो किन्होंने लिखी है, किस सोशल साइंटिस्ट ने वो बुक लिखी हुई है। तो इसका आंसर है मैकाइवर एंड पेज। ओके, अब इन्होंने क्या डिफाइन किया है अपने बुक में society को लेके, चलिए पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है कि society एक सिस्टम है जिसमें मतलब कि एक, एक सिस्टम ऑफ यूजेस हैं एंड प्रोड्यूसर्स हैं, किसका, अथॉरिटी का। मतलब यू कैन से society में एक अथॉरिटी होती है, अथॉरिटी को प्रोड्यूस किया जाता है जिसमें mutual aids, many grouping, division, controlling of human behaviour and liberty, ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ लाई करती हैं। मतलब ऑब्वियसली जब एक society होती है उसको अथॉरिटी करने वाला कोई होता है, बहुत सारे म्यूचुअल एड्स होते हैं, मतलब आपस में जो एक दूसरे की हेल्प करते हैं। उसके बाद मतलब society में बहुत सारी डिविजन्स होती हैं in term of caste, in term of class, okay, उसके बाद स्टेटस वगैरह ये वो वो हम पढ़ेंगे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में नेक्स्ट। तो ये उसके बाद मतलब कंट्रोलिंग, ऑब्वियसली सारे लोग एक जैसे नहीं होते, उनको कंट्रोल करने के लिए कोई चाहिए, तो उनके ह्यूमन बिहेवियर को कंट्रोलिंग करने के लिए, उनके लिबर्टी को कंट्रोलिंग करने के लिए, और ये सारी चीज़ें यहाँ एग्जिस्ट करती हैं, उसे हम लोग society कहते हैं। ओके, सो ये एक सिंपल डेफिनेशन जो थी वो मैकाइवर और पेज ने दी गई है। नेक्स्ट इसमें कहा गया है कि it's a web of social relationship. देखिए आपका एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है। अगर सपोज करिए आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि who define this definition that society is the web of social relationship, तो you can tick the answer, you can tick the option, यहाँ पे लिखा होगा मैकाइवर एंड पेज। ओके, तो अब बढ़ते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट डेफिनेशन की तरफ। नेक्स्ट डेफिनेशन में एक्चुअली एक चीज़ मैं और बताता हूँ, कभी प्रोनाउंसिएशन में ऊपर नीचे हो जाए तो please don't take that serious, क्योंकि आपको समझ आना ज़रूरी है। ओके, कभी कभी कुछ वर्ड्स होते हैं जो मुंह पे नहीं चढ़ते और इनके नाम भी इतने खतरनाक होते हैं यार, मतलब लिटरली कभी कभी मैं, इसलिए मैंने खुद ही बता दिया आपको, ठीक है। नेक्स्ट डेफिनेशन की बात करते हैं तो वो दी गई है आपकी लिपियर द्वारा, और इसमें इन्होंने society को डिफाइन किया गया, कहा है कि not a group of people to the complex pattern of the norms of interaction that arises among them. मतलब सिंपल जो ग्रुप ऑफ पीपल को हम लोग society नहीं कहते कि जब तक उनमें complex pattern of norms of interactions ना हो, ठीक है, मतलब और साथ में मतलब वो सारी चीज़ें इंटरेक्शन रिलेशनशिप जब तक उनमें मतलब अराइज ना हो तब तक एक ग्रुप ऑफ पीपल को हम society नहीं कहते। बेसिकली इन्होंने ये लिखा हुआ है, और लिटरली आपको ये डेफिनेशन आपको एज इट इज याद रखनी है, क्योंकि इसमें जब भी कभी डेफिनेशन आती है तो उसमें कोई भी वर्ड ऊपर नीचे नहीं होता, ठीक है। तो सिंपल मैंने इसका मीनिंग आपको बता दिया, अदरवाइज आपको उसको याद करना है, मतलब याद इन सेंस कि अपने माइंड में रखना है, ताकि ये डेफिनेशन अगर आपको वहाँ आई हो तो you can put the right answer. Okay, next जो डेफिनेशन है वो दी गई है आपकी जिन्सबर्ग द्वारा, और इसमें इन्होंने कहा है कि देखिए यार society की सारे वही कहेंगे, कोई कहेगा कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल, कोई कहेगा ग्रुप ऑफ पीपल, कोई कहेगा, कोई ऐसे कहेगा कि group of people with relationship with interaction, कुछ कहेगा कि जैसे ऊपर लिखा हुआ कि not a group of people जब तक उनमें ये चीज़ें ना हो। तो यार घुमा फिरा के वही बातें हैं इसमें, ठीक है, तो इसलिए कंफ्यूज मत होना। <laughs> आई होप कि आपको समझ आ रहा हो। अब जिन्सबर्ग कहते हैं कि society कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल्स है, जो आगे बात वहीं पे कि मतलब लास्ट में कहा था कि with common territory interaction. यहाँ पर उन्होंने वर्ड यूज़ किया है united by certain relations, modes of behaviour which mark them from others who do not enter into relationship और who differ from them in behaviour. मतलब सिंपल सी बात है, यहाँ पे भी वही कहानी लिखी हुई है कि जो एक कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल्स को कहा जाता है जो एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं, यूनाइट होते हैं किसी रिलेशनशिप के द्वारा या किसी मोड ऑफ बिहेवियर के द्वारा, ऑब्वियसली, ठीक है। तो ये सारी जिन्सबर्ग ने अपनी डेफिनेशन इन society में कहा है। नेक्स्ट जो है वो पर्सन्स ने क्या कहा है, पर्सन ने कहा है कि society उस चीज़ को कहा जाता है जिसमें एक complex pattern of human relationship हो। एक complex pattern of human relationship को हम लोग society कहते हैं। मतलब जो भी उनके रिलेशनशिप रहते हैं वो एंड रिलेशनशिप हो, ओके, और uh, उस चीज़ को ये लोग society कहते हैं इनके हिसाब से। नेक्स्ट जो है वो है प्रोफेसर गिडिन द्वारा डेफिनेशन दी गई कि it's a union itself, okay, union itself, जिसमें और उसको उसके साथ साथ इन्होंने ऑर्गेनाइजेशन कहा है एंड कहा है कि वो सारे फॉर्मल रिलेशनशिप जिसमें वो सारे इंडिविजुअल एक दूसरे के साथ जुड़ के ग्रुप बनाते हैं, ठीक है। यार कहानी, अब मैं इसको भी मतलब इम्पॉर्टेंट पिक पॉइंट जो है वो पिकअप करता हूँ। देखिए जितनी भी हमने पांच के पांच डेफिनेशन पढ़ी, इसमें वही सेम चीज़ कही है कि ग्रुप ऑफ पीपल होने चाहिए, उनके उनके उनमें इंटरेक्शंस होनी चाहिए, उनमें नॉर्म्स होने चाहिए, ओके। बाकी ये सारी की सारी चीज़ें आपको एज इट इज़ याद रखनी है ताकि आप लोग पिक कर सको कि ये डेफिनेशन किस बंदे ने दी है, ओके। आई होप आपको अंडरस्टैंड हुआ होगा। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग करेक्टरिस्टिक्स की। मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन आपको आने के चांसेस हैं बहुत ज़्यादा। देखिए डेफिनेशन में से क्वेश्चन आ सकते हैं आपको, करेक्टरिस्टिक्स में से क्वेश्चन आ सकते हैं, और ये जो भी हम पढ़ रहे हैं ना पूरे लेक्चर में, यहाँ से सिर्फ तीन ही क्वेश्चन, तीन ही हाँ क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपको। और देखो पढ़ना कितना है। देखिए फर्स्ट करेक्टरिस्टिक्स की अगर हम बात करें तो कहते हैं society depends on likeness. Society depends on likeness. Likeness मतलब पसंद, ठीक है, मतलब वो सारे ग्रुप ऑफ पीपल जिनमें आपस में एक कॉमन लाइकनेस हो, एक कॉमन पसंद हो, ठीक है। मतलब प्रिंसिपल ऑफ लाइकनेस जो है वो एक इम्पॉर्टेंट एसेंशियल पार्ट है society का, ठीक है। और यहाँ पे लाइकनेस का इनको इन्होंने मतलब बताया सिमिलैरिटीज, मतलब वो सारे ग्रुप ऑफ पीपल जो सिमिलर चीज़ों को लाइक करते हैं, ओके। तो मतलब likeness in term of needs, goals या आउटलुक, ठीक है, मतलब जिनका एक जैसा गोल हो या एक जैसी ज़रूरतें हों, तो उस तरह से। तो लिटरली एंड इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं तो likeness is the characteristics of society. क्यों है मैंने एक्सप्लेन कर दिया। नेक्स्ट, लाइकनेस के साथ साथ society जो है, society में एक और चीज़ होती है, that is difference, difference, differentiation, difference. मतलब ज़रूरी नहीं यार कि हम ग्रुप ऑफ पीपल, जैसे हम लोग सारे ग्रुप हैं, ठीक है, ज़रूरी नहीं जिस चीज़ को आप लाइक करते हो मैं भी उस चीज़ को लाइक करता हूँ, है ना। तो अब हम लोग अगर मैं बात करूं, सपोज हम लोग तो चलो अगर वर्चुअली हम एक दूसरे को जानते हैं, लेकिन फिर भी हम लोगों में एक अंडरस्टैंडिंग है, एक रिलेशनशिप है, that's why we can call that कि वी हम लोग एक society हैं। लेकिन जैसे मैंने करेक्टरिस्टिक्स की बात करी कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी जिसको, जिसमें आप वो चीज़ पसंद है तो मुझे भी है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि सभी जो जिसमें आप पसंद पसंद है जो आपको वो मुझे भी हो। तो यहाँ पे कहा है दूसरे करेक्टरिस्टिक्स में कि डिफरेंस जो है वो उसका वो, वो भी लाइक किया जाता है, मतलब difference is also the characteristics of society. तो यहाँ पर सिंपली वही कहा जाता है कि सोशल रिलेशनशिप जो है वो मतलब बहुत बहुत लिमिटेड होते हैं। अब बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसमें लोग मतलब नापसंद भी करते हैं। तो फर्स्ट में आपने देखा करेक्टरिस्टिक दैट इज़ लाइकनेस, दूसरा करेक्टरिस्टिक आता, आता है इसका डिफरेंस, और नेक्स्ट जो थर्ड वाला है <clears throat> सॉरी, तो वो है आपका कॉपरेशन, ठीक है, मतलब आपस में एक दूसरे के साथ कॉपरेट करना, एक दूसरे की हेल्प करना। और सिंपली जैसे लाइकनेस एसेंशियल पार्ट था, सेम लाइक society जो है वो बेस्ड होती है किसके ऊपर, कॉपरेशन के ऊपर। और ये हमारा एक स्पेशल मतलब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, you can say essential part है हमारी सोशल लाइफ का, ठीक है। और बेसिकली इसमें क्या है कि जब भी हम म्यूचुअली मतलब आपस में कभी बैठ के काम करते हैं मिलकर किसी कॉमन गोल के लिए, तो in that way we can say कि we are we are giving a cooperation to our the to the members of our group, ठीक है, ताकि हम उस पर्टिकुलर गोल को अचीव कर सकें। तो लिटरली आपको सिर्फ कॉपरेशन वर्ड को याद रखना है कि ये जो वर्ड है basically this is the characteristic of society. Next जो है वो है interdependence. Obviously group of people है, अब हर एक बंदा जो है अपनी सारी की सारी खुद से नीड्स पूरी नहीं कर सकता, उसे इंटरडिपेंड होना पड़ता है। और यही सबसे बड़ा रीज़न है कि हम लोग मैक्सिमम बंदे जो हैं वो रिलेशनशिप बनाते हैं। देखो आपको मेरे साथ रिलेशन है क्यों? क्योंकि आपको मेरी नीड है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सिंपली मुझे आपकी जिस भी हाथ से लगा लोगे, मेरे पास जो नॉलेज है वो आपके काम है, आप, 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 आपको मेरी ज़रूरत है, मुझे आपकी ज़रूरत है। तो just like interdependence is the most important characteristics of social relationship. And social relationship यहाँ पे होता है ग्रुप ऑफ पीपल के अंदर, उसे हम लोग society कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है society is dynamic. Simple, dynamic मतलब इट्स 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 चेंजेबल, ठीक है, इट्स अ ब्रॉड। तो अब सॉरी डायनामिक मतलब हाँ ऑब्वियसली मैंने बताया चेंजेबल, डायनामिक का उल्टा होता है स्टैटिक, मतलब जो कभी चेंज नहीं होता। तो सिंपल यहाँ लिखा है कि चेंज जो है ना that is a that is present in society. ये आज तक कोई भी no society can ever remain constant for a length of time, मतलब कोई भी society लंबे टाइम के लिए एक जैसी नहीं रही। सो माय डियर society जो है वो डायनामिक होती है। तो ये हैं आपके। और नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग, नेक्स्ट जो आपका ऑब्वियस uh, जो करेक्टरिस्टिक्स है दैट इज़ कल्चर। मतलब सभी ग्रुप जितने भी लोग होते हैं एक society में, ग्रुप ऑफ पीपल में, उनमें कॉमन कल्चर होता है, वो सारे लोग जो है वो परफॉर्म करते हैं, ठीक है। और हर एक society जो है वो यूनिक होती है सिर्फ और सिर्फ अपने लाइफ की वजह से, अपने कल्चर्स की वजह से। ओके, अब सिंपली बेसिकली हम बताएं कि कल्चर जो है that is not a society, मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। बट सो बट जो society, जो कल्चर है that is element of society, just like relationship, just like interaction, just like norms, culture भी एक एलिमेंट है society का। सो कल्चर जो है that is a most important characteristic of society. Next जो है that is mutual interaction and mutual awareness. ठीक है, मतलब आपस में एक इंटरेक्शन, आपस में एक awareness, that is also characteristics of society. तो यहाँ पे भी वही लिखा हुआ कि ग्रुप society जो है वो लोगों के ग्रुप से बनी होती है और तब तक society नहीं बनती जब तक उनके बीच में कोई इंटरेक्शन ना हो, जब तक उनके बीच में कोई म्यूचुअल चीज़ें, इंटरेक्शन या अवेयरनेस ना हो। नेक्स्ट बात करते हैं सोशल कंट्रोल। ऑब्वियसली देखिए सारे के सारे जितने भी सोसाइटीज़ होते हैं उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के लोग होते हैं, ग्रुप ऑफ पीपल्स होते हैं, तो उनके बिहेवियर को कंट्रोल जो है वो भी करना बहुत ज़रूरी रहता है। सो, इसलिए सोशल कंट्रोल जो है that is also the most important characteristics of society. और नेक्स्ट है वो है सोशल डेवलपमेंट। तो अभी आपको अगर हम बात करें कि society जो है हमारी जो सोशल वर्ल्ड है वो मतलब थाउजेंड्स ऑफ ह्यूमन society से मतलब यहाँ पे थाउजेंड्स ऑफ ह्यूमन सोसाइटीज़ हैं, you will see दुनिया में। तो इसलिए कहा जाता है कि मतलब ऑब्वियसली ये टाइम टू टाइम जो है वो डेवलप होती आई है, क्योंकि प्री प्रिमिटिव टाइम की अगर हम बात करें करें तो उस टाइम पे society कुछ और होती थी। Then उसके बाद वो हम बात करेंगे, अभी रिसेंटली मैं बात करता हूँ ताकि आपको एग्जांपल के साथ समझा सकूँ। तो उसके बाद डेवलप हुआ, फिर एग्रीकल्चर में आया, फिर उसके बाद डेवलप हुआ, फिर इंडस्ट्रियल society बनी। तो इस तरह से जो society डेवलपमेंट जो है वो भी एक इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स है किसका, society का। ओके, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब मैंने जो लास्ट वाला पॉइंट पढ़ा ना society डेवलपमेंट, उसको थोड़ा सा फर्दर डिफाइन करते हैं। देखिए यार जितनी चीज़ें मैं बता रहा हूँ ना, I don't know कि मतलब यार लिटरली मेरा, मैं हमेशा बहुत कंसाइज रखता हूँ चीज़ों को, क्योंकि मैं सिर्फ उन्हीं चीज़ों पर फोकस करना चाहता हूँ जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि अगर मैं चीज़ों को एक्सप्लेन ना करूँ कुछ ज़्यादा थोड़ा सा आ, मतलब डिटेल में, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है कुछ बच्चों को। अब जैसे मैंने सोसाइटल डेवलपमेंट का भी बात करी, जो आपका नाइन्थ करेक्टरिस्टिक था society का, तो उसमें बेसिकली मैं बताऊं कि society जो है वो मतलब टाइम टू टाइम चेंज होती आई है, डेवलपमेंट करती आई है society. तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करें नाइन्टीज़ की, सत, तब बेसिकली हंटिंग और फूड गैदरिंग society उस नाम को दिया जाता था, ठीक है। और इसमें बेसिकली क्या होता था, बहुत स्मॉल लोग एक दूसरे मतलब आपस में जुड़े होते थे और बहुत ही नोमेडिक वे से, नोमेडिक वे ऑफ लाइफ था उनका। ओके, बहुत प्रिमिटिव टेक्नोलॉजी वो लोग यूज़ करते थे उस टाइम पे। उसके बाद थोड़ा सा डेवलपमेंट हुआ, देन हॉर्टिकल्चर society में कन्वर्ट हुआ। ओके, एंड हॉर्टिकल्चर के बाद एग्रीकल्चर्स में आए, फ्यूडल society में कन्वर्ट हुआ, जहाँ लोगों ने uh, मतलब they were based on the introductions of the Harness of animal powers, okay, मतलब जो भी एनिमल्स एग्रीकल्चर्स वगैरह उसके ऊपर एनिमल्स को यूज़ करके एग्रीकल्चर्स पे वर्कआउट करना शुरू किया। उसके बाद बात आती है इंडस्ट्रियल society की। ओके, फिर इंडस्ट्रियल society उसके बाद बिगिन हुई। आ, अगर आज आज से मैं अगर ढाई सौ साल पहले की बात करूं तो उसके बाद आता है आपका पोस्ट इंडस्ट्रियल society. और जो इसका जो पोस्ट जो कंसेप्ट है बेसिकली वो फॉर्मुलेट हुआ था फर्स्टली 1962 में बाय डैनियल वेल द्वारा। ओके सो माय डियर, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन मैंने फिर भी डिस्कस कर लिया क्योंकि ये आपके करेक्टरिस्टिक्स में था। तो ये था आपका society की सारी कहानी। सो, अब।